जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, कई काम ऐसे होते हैं जो बरसों से रुके होते हैं। व्यक्ति उसके लिए भरसक प्रयत्न करता है। कई इच्छाएँ ऐसी होती हैं जो मन में दबी के दबी रह जाती हैं और ऐसी इच्छाओं या ऐसे कामों के लिए पूरी तरह से प्लेटफॉर्म नहीं बन पाता है या पूरी तरह से उसकी व्यवस्था नहीं हो पाती है। कई दफ़े कई तरह के ऐसे अड़बंगे लग जाते हैं कि ऐसा काम बनते बनते रुक जाता है। ऐसा लगता है अब हुआ तब हुआ और कोई ना कोई ऐसा अड़बंगा लग जाएगा, कोई ना कोई ऐसा दूसरा काम निकल आएगा कि जो आपका मेन काम था, जो आपका बरसों से आपने कोई इच्छा को अपने मन में दबा के रखा था, वह काम पोस्टपोन्ड हो जाएगा, साइड में रह जाएगा और जो कुछ भी आपकी बचत थी या जो कोई भी आपका पैसा आपने इकट्ठा किया था या यहाँ वहाँ से व्यवस्था की थी, वो पैसा किसी और काम में लग जाता है। तो ऐसा तब होता है कि जब आपके जो कोई भी ऐसे आसपास के लोग हों या आपके कुछ न कुछ इस तरह की क्रियाएँ या कर्म हो गई हों कि जिससे किसी का मन दुखी हो गया हो या किसी की हाय बद्दुआ लग गई हो और फिर हम देखते हैं कि कुछ ग्रह दोष हो गया, ग्रह पीड़ा हो गई, ऐसा कोई रीज़न हो गया और जिसकी वजह से वो काम नहीं बन पाता है। तो आज मैं जो आपको उपाय बताऊंगा, इस उपाय से जो कोई भी अड़बंगा आपके काम में लग रहा है, जो कोई भी रोक लग रही है आपके काम में, जो अवरोध आ रहा है, वो चीज़ आपके मार्ग से हट जाएगी और आप बहुत ही आसानी से अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। जो आप चाहते थे इतने सालों से आपका काम हो और हर दफ़े जो काम रुक जाता था वह काम आपका हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वह उपाय कि जिससे बरसों से मन में दबी हुई जो इच्छा है वो फलीभूत हो जाएगी, कारगर हो जाएगी और आपके ऐसे काम जो कई सालों से आपने मन में दबा के रखे हैं या जिसको करने के लिए आपने बार-बार प्रयत्न किए हैं, लेकिन कोई ना कोई कारण सर वो काम पूरी तरह से बन नहीं पाता है और रुक जाता है, तो इस उपाय को करने से वह काम आपका बड़ी ही आसानी से हो जाएगा। आपको करना क्या है, सोमवार देर रात्रि को, देर रात्रि यानी 12 बजे के बाद आपको इस उपाय को करना है, आधी रात के बाद आपको इस उपाय को करना है। सोमवार को देर रात्रि को आपको इस उपाय को करना है। 12 बजे से 4 बजे के बीच में आप इसको कभी भी कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको एक मुट्ठी काले तिल लेना है। एक मुट्ठी काले तिल ले लें और उत्तर दिशा की तरफ आप उसको रख दें और उसमें आप एक चम्मच घी डाल दें। उसकी एक ढेरी जैसी बना लें, थोड़ी सी ऐसी, और उस पर एक चम्मच घी डाल दें। उसके सामने हाथ जोड़कर बैठ जाएं और जो आपकी इच्छा है वो इच्छा बोल दें कि मेरी ये इच्छा है और ये मेरी इच्छा पूरी होनी चाहिए और मैं आपको सात दिनों तक घी अर्पित करूंगा या करूंगी। ऐसा बोल करके आप उसको किसी पात्र में बंद करके रख दें। अब अगले दिन सवेरे से आपको सात दिनों तक उसमें रोज़ एक चम्मच घी डालना है और अपनी इच्छा बोलनी है। ये इतना जोरदार तंत्र है, इतना कारगर है कि अगले ही दिन से आप देखेंगे कि आपकी जो कोई इच्छा थी, जो काम था, उसके अनुरूप वातावरण बनने लग जाएगा। आपके काम के लिए जो पैसे चाहिए थे वो आने लग जाएंगे, या जो लोगों की आपको मदद या हेल्प चाहिए थी, ऐसे लोग स्वतः आपसे मिलने लग जाएंगे। दूसरे ही दिन से आप देखेंगे कि आपका जो कार्य था, जो इतने सालों से रुका पड़ा था, उसमें एकाएक तेजी आ जाएगी, प्रगति होने लग जाएगी। सात दिनों तक इस क्रिया को नित्य करें और इसके बाद में इसको किसी शिव मंदिर में आप दान कर दें। आप देखेंगे कि जो भी रोक थी, रुकावट थी, किया धरा था, या जो कोई भी ग्रह दोष पीड़ा एक्स वाई जेड जो कोई भी चीज़ थी, जो अवरोध था, वो हट जाएगा, आपका मार्ग प्रशस्त हो जाएगा और बहुत जल्द आप जो चाहते थे वो काम आपका बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।